जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा in an examination there are three subject of hundred marks each. यानी एग्जामिनर ने क्या कहा कि उसके पास तीन पेपर्स हैं, पहला पेपर है हंड्रेड मार्क्स का है, दूसरा पेपर भी है हंड्रेड मार्क्स का, और तीसरा पेपर जो है वो भी मेरे पास कितना है आपका हंड्रेड मार्क्स का। ये तीनों पेपर्स हैं। फिर उसने कहा a student score sixty percent in the first subject, जो फर्स्ट स्टूडेंट है उसने कितना किया, सिक्सटी परसेंट मार्क्स किया, यानी सिक्सटी मार्क्स किए उसने। And the second student eighty marks in second subject, तो इसने एट्टी मार्क्स किए सेकंड सब्जेक्ट में, यानी एट्टी किए हैं, ठीक है। इन हाँ eighty marks he scored seventy percent aggregate in aggregate his percent of marks in the third exam, यानी कि उसने जो टोटल जो लिए हैं वो तीनों सब्जेक्ट में सेवेंटी परसेंट लिए हैं। तो एग्जामिनर पूछ रहा है कि थर्ड में उसने कितने परसेंट लिए वो बताना है। तो देखिए टोटल तीनों का सम करूंगा तो मेरे पास में कितना आएगा, थ्री हंड्रेड। थ्री हंड्रेड मार्क्स में से उसने कितने लिए हैं आपके, सेवेंटी परसेंट लिए हैं। तो इसको मैं सॉल्व करूंगा तो सेवेंटी यानी कि कितना आएगा, सात से इक्कीस, यानी कि दो सौ दस मार्क्स ने टोटल लिए हैं। जबकि दो मार्क्स में इसने कितने लिए, एक सौ चालीस मार्क्स लिए हैं। तो इसमें से मैं एक सौ चालीस माइनस करूंगा तो मेरे पास कितना आएगा आपका सेवेंटी है। तो इसने जो थर्ड एग्जाम में मार्क्स लिए होंगे वो सेवेंटी लिए होंगे, हंड्रेड मेरे पास है तो सेवेंटी उसमें से लिए हैं उसने, अपॉन में हंड्रेड इंटू में परसेंटेज के लिए से सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, सेवेंटी सेवेंटी परसेंट मार्क्स। उसको थर्ड एग्जाम में सेवेंटी परसेंट मार्क्स की जरूरत होगी, तभी उसका aggregate जो आएगा वो सेवेंटी परसेंट आएगा, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। एक बार फिर देखते हैं एग्जामिनर ने क्या कहा। उसने कहा एक परीक्षा में सौ सौ अंकों के तीन विषय होते हैं, पहला विषय, दूसरा विषय, तीसरा विषय, ठीक है। फिर एक छात्र पहले विषय में साठ परसेंट लेता है तो पहले विषय में उसने साठ परसेंट ले लिए, फिर उसने कहा दूसरे विषय में अस्सी परसेंट लिए उसने, फिर उसने कहा उसने कहा उन्होंने कुल मिलाकर सत्तर परसेंट अंक लिए, तीनों ने सत्तर परसेंट अंक लिए, तो तीनों का टोटल कितना है, hundred hundred hundred, total three hundred marks में से सत्तर परसेंट लिए, तो दो सौ दस नंबर उन तीनों ने लिए, जबकि उन दोनों ने टोटल एक सौ चालीस नंबर लिए, तो बचे कितने, सत्तर। जो सत्तर नंबर लिए होंगे वो किसने लिए होंगे, थर्ड वाले ने लिए होंगे। तो सत्तर अपॉन में हंड्रेड इंटू में हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो परसेंटेज आ जाएगा, यानी कि जो थर्ड वाला बच्चा है उसने जो परसेंटेज लिया होगा मार्क्स का वो सेवेंटी परसेंट लिया होगा, यानी कि ऑप्शन डी जो होगा वो इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आएगा। जय हिंद, जय भारत।